दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Awesome Gyan Hindi News चैनल में एक बार फिर से। तो दोस्तों आज पूरे दिन की कई महत्वपूर्ण और बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। एक एक करके हम आपको तमाम इन बड़ी खबरों के बारे में जानकारियां देंगे, पर उससे पहले आपसे एक निवेदन है दोस्तों, अगर आपको आज का मुख्य समाचार Today Braking News अच्छा लगे तो जल्दी से इसको एक लाइक कर दें, क्योंकि आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होता है और इसे ज्यादा से ज्यादा अपने फेसबुक और व्हाट्सएप पर जरूर शेयर करें। तो अब जान लेते हैं आज की जो पहली बड़ी खबर है वो क्या निकल कर आ रही है। तो दोस्तों पहली बड़ी खबर में आपको बता दें कि महामारी का कहर, देश 21 दिनों के लिए लॉकडाउन और बाजारों में खरीदारी के लिए उमड़ी भीड़। जी हम बात कर रहे हैं कि महामारी वायरस के फैलते संक्रमण पर लगाम लगाने के लिए प्रधानमंत्री NarendraModi ने देश भर में लॉकडाउन की घोषणा कर दी है और सोमवार को प्रधानमंत्री NarendraModi ने देश के नाम अपने संबोधन में पूरे देश में 21 दिनों के लॉकडाउन की घोषणा कर दी है। और आपको बता दें कि प्रधानमंत्री NarendraModi की घोषणा के बाद मंगलवार रात 12 बजे से लेकर अगले 21 दिनों के लिए पूरे देश में लॉकडाउन की घोषणा कर दी गई है। और लॉकडाउन की घोषणा होते ही बाजारों में लोगों की भीड़ उमड़ रही और लोग घरों के लिए सामान जुटाने के लिए पहुंच गए और बाजारों में भारी भीड़ इकट्ठा होने लगी। आपको बता दें कि दिल्ली, नोएडा, लखनऊ, बेंगलुरु, गुरुग्राम समेत देश के अलग-अलग हिस्सों में लोग घर की जरूरत के लिए सामान इकट्ठा करने में जुट गए और दिल्ली से सटे नोएडा में भी भीड़ को नियंत्रित करने के लिए पुलिस ने सभी दुकानों को बंद करवा दिया और लोग बाजार में दूध, आटा, चावल, तेल, सब्जी इकट्ठा करने में जुट गए और बाजार में भीड़ अनियंत्रित हो गई। और एक ओर लोगों को संक्रमण से बचाने के लिए देश भर में लॉकडाउन की घोषणा की गई और दूसरी ओर लॉकडाउन की घोषणा होते ही लोग बाजार में पहुंच गए। और अब बता दें कि 2 लाख से 3 लाख लोग महज 5 दिन में महामारी वायरस से संक्रमित हुए। जी हां, आपको बता दें कि महामारी वायरस से खतरे से एक बार फिर से प्रधानमंत्री NarendraModi ने राष्ट्र के नाम संबोधन के जरिए देशवासियों को आगाह किया है और पीएम मोदी ने पूरे देश में 21 दिन के लॉकडाउन का ऐलान किया है। और पीएम मोदी ने कहा है कि आने वाले 21 दिन हर नागरिक के लिए, हर परिवार के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। और स्वास्थ्य विशेषज्ञों की माने तो महामारी वायरस संक्रमण की साइकिल को तोड़ने के लिए कम से कम 21 दिन का समय बहुत अहम है। अगर ये 21 दिन नहीं संभले तो देश, आपका परिवार 21 साल पीछे चला जाएगा। पीएम ने कहा कि अगर ये 21 दिन नहीं संभले तो कई परिवार हमेशा हमेशा के लिए तबाह हो जाएंगे। मैं ये बात एक प्रधानमंत्री के तौर पर नहीं, आपके परिवार के सदस्य के नाते कह रहा हूं। इसलिए बाहर निकलना क्या होता है ये 21 दिनों के लिए भूल जाइए। घर में रहें, घर में रहें और एक ही काम करें कि अपने घर में ही रहें। और अब अगली खबर में आपको बता दें कि पीएम मोदी ने कही है बड़ी बात, अगर 21 दिन नहीं संभले तो देश 21 साल पीछे चला जाएगा। जी हम बात करें कि महामारी वायरस की चुनौतियों के बीच प्रधानमंत्री NarendraModi ने मंगलवार को दूसरी बार देशवासियों को संबोधित किया और अपने संबोधन में पीएम मोदी ने कहा कि महामारी वायरस का संकट काफी गंभीर है और देशवासी इसे बिल्कुल भी हल्के में ना ले। और पीएम मोदी ने कहा कि महामारी वायरस के इस गंभीर संकट को देखते हुए मंगलवार रात 12 बजे से देश भर में लॉकडाउन लागू कर दिया जाएगा। और प्रधानमंत्री ने कहा कि देश भर में ये लॉकडाउन पूरे 21 दिनों तक लागू रहेगा। हमारे पास 21 दिन है और अगर हम चाहें तो इसे अच्छी तरह से संभाल सकते हैं। पीएम मोदी ने अपने संबोधन में कहा कि मेडिकल एक्सपर्ट का कहना है कि इस वायरस के लिए 21 दिन बेहद अहम है और मेडिकल एक्सपर्ट, एक्सपर्ट्स की इसी, इसी बात को ध्यान में रखते हुए देश में 21 दिन का लॉकडाउन लगाया गया है और हमारे पास 21 दिन है और अगर हम इन 21 दिनों में नहीं संभले तो ये देश और आपका परिवार 21 साल पीछे चला जाएगा। पीएम ने अपने भाषण में कहा कि हमें अपने लिए, अपने परिवार के लिए 21 दिनों के इस लॉकडाउन का पालन करना ही होगा। और अब अगली खबर में आपको बता दें कि कांग्रेस के हंगामे के बाद सरकार ने वेंटिलेटर सैनिटाइजर के निर्यात पर लगाया प्रतिबंध। जी हां, आपको बता दें कि देश में महामारी वायरस के मरीजों की संख्या लगातार बढ़ रही है और इसी बीच डॉक्टरों और आम लोगों को मास्क और सैनिटाइजर जैसी आवश्यक चीजों की कमी का सामना करना पड़ रहा है। और कांग्रेस के हंगामे के बाद केंद्र सरकार ने महामारी, महामारी वायरस के बढ़ते खतरे को देखते हुए वेंटिलेटर, अन्य आईसीयू उपकरण और सैनिटाइजर के निर्यात पर रोक लगा दी है। और आपको बता दें कि सोमवार को राहुल गांधी ने सरकार पर कई बड़े आरोप लगाए थे। अब वाणिज्य मंत्रालय ने वेंटिलेटर और सैनिटाइजर के निर्यात को प्रतिबंधित करने वाला एक आदेश जारी किया है। और इससे पहले 19 मार्च को सरकार ने मास्क बनाने के लिए उपयोग किए जाने वाले सभी सर्जिकल डिस्पोजेबल मास्क और टेक्सटाइल कच्चे माल के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया था। आपको बता दें कि कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने इसे लेकर सरकार पर सोमवार को आरोप भी लगाया था। राहुल गांधी ने ट्वीट कर आरोप लगाया कि विश्व स्वास्थ्य संगठन की सलाह पर वेंटिलेटर, सर्जिकल मास्क का पर्याप्त स्टॉक रखने के विपरीत भारत सरकार ने 19 मार्च तक सभी चीजों के निर्यात की अनुमति क्यों दी। राहुल ने सवाल किया था कि खिलवाड़ किन ताकतों की शह पर हुआ और क्या ये आपराधिक साजिश नहीं है। राहुल गांधी ने एक समाचार रिपोर्ट को भी टैग किया जिसमें दावा किया गया था कि भारत ने इस संबंध में डब्ल्यू एच ओ के दिशा निर्देशों के बावजूद स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं के लिए सुरक्षात्मक उपकरणों का भंडार, भंडार नहीं किया है। और अब बता दें लॉकडाउन के दौरान 21 दिनों तक नहीं चलेगी कोई भी ट्रेन। जी हां, हम बात कर रहे हैं कि प्रधानमंत्री NarendraModi द्वारा देश में 21 दिन के लॉकडाउन के घोषणा के बाद भारतीय रेलवे ने मंगलवार को घोषणा की है कि महामारी वायरस के प्रसार के मद्देनजर यात्री सेवा का निलंबन 14 अप्रैल तक जारी रहेगा। और अधिकारियों ने बताया कि आवश्यक सामान को लाने ले जाने के लिए हालांकि मालगाड़ियां चलती रहेंगी और रेल सेवाएं पहले ही 31 मार्च तक के लिए बंद कर दी गई हैं और सवारी रेलगाड़ियों को इस दौरान बंद कर दिया गया है। अब पीएम मोदी के लॉकडाउन के आदेश के बाद 14 अप्रैल तक यह आदेश जारी रहेगा।
तो दोस्तों, खबरों में आगे बढ़ने से पहले जान लेते हैं आज के माइंड क्विज के सवाल को। आज का सवाल है, आपको बताना है कि देश के वित्त मंत्री का क्या नाम है। इसका जवाब आपको वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में देना है और सही जवाब देने वालों को रैंडमली सिलेक्ट किया जाएगा और वो जीत सकते हैं एक बम्पर पुरस्कार। तो बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। और अब अगली खबर में आपको बता दें कि घर घर दवाएं और सब्जी पहुंचाएंगी यूपी की योगी सरकार, ये है तैयारी। जी हम बात करें कि महामारी के संक्रमण को तोड़ने के लिए प्रधानमंत्री NarendraModi ने 21 दिन तक देश भर में लॉकडाउन की घोषणा तो की है और अचानक की गई इस घोषणा से लोगों में राशन और खाने पीने के सामान को लेकर चिंता हो गई है। और इस ऐलान के बाद देश के कई हिस्सों में रोजमर्रा की चीजें जुटाने के लिए दुकानों पर लोगों की लंबी कतारें लग गई हैं। और इस बीच यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने अहम घोषणा की है। आपको बता दें, पीएम मोदी के लॉकडाउन के ऐलान के बाद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि मैं उत्तर प्रदेश के 23 करोड़ लोगों को आश्वस्त करना चाहता हूं कि हमारे पास सब्जियां, दूध, दवाइयां आदि जैसी आवश्यक वस्तुओं का पर्याप्त भंडार है। आपकी और आपके परिवार की सुरक्षा के लिए आप अपने घरों से बाहर ना निकले और सामाजिक दूरी बनाए रखें। आपको बता दें आगे कि सीएम योगी ने कहा है कि सब्जियां, दूध, फलों, दवाइयों और अनावश्यक वस्तुओं को आपके घर तक पहुंचाया जाएगा, जिसके लिए हमने दस हजार से अधिक गाड़ियों की पहचान की है और मैं आपसे अपील करता हूं कि आवश्यक वस्तुएं खरीदने के लिए बाजार ना जाए। वहीं पीएम मोदी ने ट्वीट करके लोगों को आगाह किया है कि दुकानों के पास भीड़ लगाने से महामारी के संक्रमण का खतरा बढ़ता है और प्लीज घरों में रहिए। केंद्र और राज्य सरकार आपके लिए जरूरी वस्तुओं की उपलब्धता सुनिश्चित करेगी। और अब एक और खबर में आपको बता दें कि क्या महामारी वायरस की ही तरह है हंता वायरस, चीन में हुई मौत के बाद सता रहा है महामारी बनने का डर। जी हां, आपको बता दें कि पूरी दुनिया महामारी वायरस जैसी महामारी की चपेट में आ चुकी है और दुनिया में जिस महामारी के त्राहिमान मचा हुआ है वो चाइना की ही then है। आपको बता दें, चाइना के वुहान से शुरुआत होकर फैले संक्रमण से हुई दुनिया संकट में आई है और अब उसे चीन में एक दूसरे जानलेवा हंता वायरस से एक व्यक्ति की मौत हो गई है और इसके बाद वहां लोगों में दहशत का माहौल है। आपको बता दें, महामारी से चीन में हुई हजारों मौतों के बाद यूनान प्रांत के हंता वायरस के कारण मौत के बाद दूसरी महामारी ना फैल जाए, इसका खतरा सताने लगा है। और आपको बता दें कि हंता वायरस से पीड़ित व्यक्ति काम कर शांडोंग, शांडोंग प्रांत से बस से घर लौट रहा था, उसी बस में उसकी मौत हो गई। उसकी जांच में वो हंता वायरस पॉजिटिव पाया गया था और उसकी मौत होने के बाद बस में सवार अन्य बत्तीस लोगों की भी मेडिकल जांच की गई है। ऐसे में सवाल उठता है कि हंता वायरस क्या है और किससे फैलता है, क्या ये क्या आ, क्या ये बड़े स्तर पर फैलकर महामारी का रूप भी ले सकता है? तो आपको बता दें इन सभी सवालों के जवाब। जी आपको बता दें कि हंता वायरस हुई मौत के बाद बत्तीस लोगों के करवाए गए हैं टेस्ट। गौरतलब है कि चीन मीडिया के प्रकाशित खबर के अनुसार जिस व्यक्ति की मौत हुई उसका हंता वायरस के बारे में विस्तार से चीन के यूनान प्रांत के एक व्यक्ति ने सोमवार को सकारात्मक परीक्षण किया है, जिसमें वो पॉजिटिव निकला और उसके साथ बस में सवार बत्तीस लोगों की मेडिकल जांच की जा रही है और दूसरे वायरस के खतरे में भयभीत हैं लोग। आपको बता दें, मीडिया में इस न्यूज के प्रकाशित होने के बाद सोशल मीडिया पर पूरी दुनिया के लोग चाइना के नागरिकों को खूब खरी खोटी सुना रहे हैं। उनका कहना है कि चूहा, सांप, चमगादड़ समेत अन्य जिंदा जानवर खाकर चाइना के लोग पूरी दुनिया के लिए खतरा खड़ा कर चुके हैं और और ये महामारी के कहर के बीच में बीच ये हंता नामक वायरस कहीं महामारी का रूप ना ले ले, इसके लिए सब भयभीत हैं। और क्या महामारी वायरस जितना घातक है, क्या महामारी जितना घातक है ये वायरस? आपको बता दें कि हालांकि मेडिकल एक्सपर्ट के अनुसार हंता वायरस महामारी वायरस की तरह इतना घातक नहीं है, क्योंकि ये हवा के रास्ते नहीं फैलता। ये एक व्यक्ति के चूहे या गिलह, गिलहरी के संपर्क में इंसान के आने से फैलता है और ये हंता वायरस चूहों में होता है। हालांकि इस हंता वायरस के कारण चूहों को कोई बीमारी नहीं, लेकिन इस वायरस के कारण मनुष्य की मौत हो जाती है। और Centre for Disease Control and Depression CDC के मुताबिक चूहों के घर के अंदर और बाहर करने से हंता वायरस के संक्रमण का खतरा अधिक होता है। तो दोस्तों, खबरों में आगे बढ़ने से पहले एक बार फिर से आपको याद दिला दें कि अगर आपने अभी तक हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल के बटन को भी जरूर हिट कर दें। और हमारी पूरी न्यूज को जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। बढ़ते अगली खबर की ओर। और अब बता दें कि 24 घंटे में एक भी केस नहीं आने पर बोले सीएम केजरीवाल कि अब बड़ी चुनौती है ये। जी हम बात कर रहे हैं कि 24 घंटे तक राजधानी दिल्ली में महामारी वायरस का कोई नया केस सामने नहीं आना बहुत ही राहत भरी खबर मानी जा रही है। लेकिन मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल अभी काफी संभल कर बयान दे रहे हैं। उन्होंने फिर से दिल्ली वालों से सहयोग की अपील की है और उनके मुताबिक नया मामला सामने नहीं आने पर नहीं आने भर से खुश लोगों की जरूरत नहीं है, क्योंकि जिस बात का खतरा है वो अभी टला नहीं है। वैसे मंगलवार को लॉकडाउन को लेकर अपनाई जा रही पुलिस प्रशासन की सख्ती का सड़कों पर असर जरूर नजर आ रहा है और सोमवार के मुकाबले सड़कें काफी सूनी दिखाई पड़ रही हैं। और आपको बता दें कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने मंगलवार को बताया कि राष्ट्रीय राजधानी में पिछले 24 घंटे में महामारी वायरस का कोई नया मामला सामने नहीं आया है। उन्होंने कहा कि अब सबसे बड़ी चुनौती ये है कि यहाँ के बाद परिस्थितियां नियंत्रण से बाहर ना जाए ना जाने पाए। और सीएम केजरीवाल ने ट्विटर पर दिल्ली के लोगों को संबोधित करते हुए लिखा है कि पिछले 24 घंटे में दिल्ली में कोई नया केस नहीं आया है। पांच लोग इलाज करवाकर जा चुके हैं और अभी खुश नहीं होना अभी सबसे बड़ी चुनौती है। किसी भी अवस्था में स्थिति को बेकाबू नहीं देने नहीं होने देना और इसमें आप सबका सहयोग चाहिए। और अब बता दें कि आइसोलेशन में रह रहे मरीजों के लिए सिखों ने बनाए तीस हजार खाने के पैकेट।
आपको बता दें कि महामारी वायरस के चलते इस समय पूरी दुनिया एक संकट का सामना कर रही है और एक तरफ डॉक्टर्स और मेडिकल पेशे से जुड़े लोग इससे लड़ रहे हैं, तो वहीं अलग-अलग संस्थाएं और संगठन भी सेवाएं दे रहे हैं। आपको बता दें कि अमेरिका के न्यूयॉर्क में सिखों ने उन लोगों के लिए तीस हजार से ज्यादा खाने के पैकेट तैयार किए हैं जो महामारी से संक्रमित हैं और सबसे अलग रखे गए हैं। और न्यूयॉर्क के सिख सेंटर ने महामारी के चलते आइसोलेशन में रह रहे मरीजों के लिए खाना बनाकर तीस हजार से अधिक पैकेट्स तैयार किए हैं और फूड पैकेट के लिए न्यूयॉर्क के मेयर ऑफिस ने सिख समुदाय से संपर्क किया था और तैयार किए गए पैकेट्स अलग-अलग एजेंसियों को दिए जाएंगे जो इनको जरूरतमंदों तक पहुंचाएगी। और यूनाइटेड सिख नाम के ट्विटर हैंडल से भी इसकी जानकारी दी गई है। और अब अगली खबर खबर में आपको बता दें, मोदी सरकार की सभी कंपनियों से है अपील कि कर्मचारियों का वेतन ना काटे और ना ही उन्हें नौकरी से निकाले। आपको बता दें कि पूरा देश महामारी वायरस के खिलाफ एकजुट होकर लड़ाई लड़ रहा है और तमाम राज्यों में लॉकडाउन का ऐलान कर दिया गया और कई राज्यों में कर्फ्यू तक लगा दिया गया है, जिसमें कि लोगों की भीड़ को इकट्ठा नहीं होने दिया जाए और महामारी वायरस के संक्रमण को फैलने से रोका जा सके। इस बीच प्राइवेट नौकरी कर रहे लोगों पर उनकी नौकरी जाने और सैलरी रुकने का संकट मंडरा रहा है, जिसे लेकर केंद्र सरकार ने इन तमाम कंपनियों से अपील की है कि वे कर्मचारियों को नौकरी से ना निकाले और उनकी सैलरी भी ना काटे। और आपको बता दें कि श्रम व रोजगार मंत्रालय के सचिव हीरालाल समरिया ने सभी राज्यों के मुख्य सचिवों को इस बाबत पत्र लिखा है और इससे पहले खुद प्रधानमंत्री NarendraModi ने भी राष्ट्र के नाम संबोधन में इन कंपनियों से ऐलान किया था कि वह अपने कर्मचारियों को नौकरी से ना निकाले और उनकी सैलरी में भी कटौती ना करे। हीरालाल समरिया ने तमाम सचिवों को लिखे पत्र में कहा है कि महामारी वायरस को पैदा हुए हालात में कर्मचारियों की सहूलियत का ध्यान रखा, रखना जरूरी है और सभी प्राइवेट और पब्लिक कंपनियों को सुझाव दिया जाता है कि संकट के इस दौर में वह छटनी ना करे और ना ही उनका पैसा काटे। अगर कोई कर्मचारी छुट्टी लेता है तो उसे छुट्टी माना जाए। और अब बता दें कि शाहीन बाग में तीन महीने से चल रहा धरना खत्म और लाखों लोगों को मिली राहत। जी हम बात करें कि महामारी के प्रकोप के मद्देनजर मंगलवार सुबह दिल्ली पुलिस ने शाहीन बाग का प्रदर्शन खत्म करवाकर रास्ता खाली करवा दिया है और नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ यहाँ पिछले सौ दिनों से सड़क के बीचों बीच प्रदर्शन चल रहा था, लेकिन अब शाहीन बाग का प्रदर्शन खत्म होने से न केवल महामारी संक्रमण का जोखिम कम हुआ है, बल्कि ये सड़क खुलने से नोएडा, दक्षिणी दिल्ली और बदरपुर, फरीदाबाद के लोगों को राहत मिली राहत मिली है और साथ ही शाहीन बाग के दुकानदारों की मुराद भी पूरी हुई है। आपको बता दें, लॉकडाउन खत्म होने के बाद यहाँ पहले की तरह ही आवागमन और व्यापार हो सकेगा। और अब बता दें कि दिल्ली एनसीआर में बिगड़ा मौसम, आंधी तूफान के साथ हुई बारिश। आपको बता दें कि दिल्ली और आसपास के इलाकों में मंगलवार दोपहर बाद मौसम बिगड़ गया और करीब चार बजे दिल्ली, गाजियाबाद, नोएडा और आसपास तेज आंधी के बाद बारिश हुई और पिछले घने बादल छा गए। और आपको बता दें कि आंधी के बाद हल्की बारिश शुरू हो गई और दिल्ली के साथ नोएडा, ग्रेटर नोएडा, गुरुग्राम, फरीदाबाद, सोनीपत, गुरुग्राम और रेवाड़ी में बूंदाबांदी हो रही है और मौसम विभाग ने पहले ही बारिश और ओले पड़ने का अनुमान जारी किया था। तो दोस्तों ये थी अब तक की सभी बड़ी खबरों की अपडेट्स। Today Braking News और लेटेस्ट खबरों को देखने के लिए हमारे channel awesome Gyan Hindi news channel से जुड़े रहिए और हमारे वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें अपने दोस्तों और रिलेटिव्स के साथ। तो दोस्तों फिर मिलेंगे काम की खबरों और सरकारी योजनाओं की एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।